प्रिय मित्रों, नमस्कार। आज हम नामकरण के बाद चर्चा करेंगे कि जब हमने नाम तय कर लिया है, लोगो बना लिया है और कॉपीराइट मिल सकती है, ट्रेडमार्क हो सकता है, तो अब बिजनेस करने के लिए हमें अपने नाम का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। Business Registration की प्रक्रिया भारत में कितने तरह की है, इसी संबंध में हम लोग जानेंगे। कैसे कर सकते हैं, क्या प्रोसेस है, क्या फीस लगती है, कौन से फॉर्मेट में कराने पर फायदा है, कौन से में लाभ नहीं है, यही चर्चा करते हैं। सामान्य तौर पर भारत में किसी भी बिजनेस का रजिस्ट्रेशन तीन तरीके से होता है। पहला तरीका है जो सबसे आसान है, वह है प्रोप्राइटरशिप। दूसरा जो फॉर्मेट है उसमें पार्टनरशिप, जब दो लोग हो या कोई पार्टनर हो तो पार्टनरशिप एक्ट के तहत करना होगा। और तीसरा जो फॉर्मेट है उसमें कोई प्राइवेट लिमिटेड, पब्लिक लिमिटेड या वन पर्सन कंपनी आप बना सकते हैं। आइए समझते हैं कि प्रोप्राइटरशिप में क्या करना होगा। भारत में सबसे आसान इस तरह का बिजनेस है और कम समय में, कम पूंजी में और आसानी से इसका रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है। हम लोग बाजार में देखते हैं, लिखा रहता है Subhash Kirana store, Darshan and company, Ramesh enterprises, Durga agency, Mahakal traders, Dewas distributor, इस तरह का नाम आपको मिलेगा। जब पता करेंगे तो इस तरह के जितने भी फर्म रहती हैं वह सब प्रोप्राइटरशिप में रहती है। प्रोप्राइटरशिप का मतलब ये होता है कि आप इसके खुद मालिक हैं, सब कुछ आप हैं, उत्तरदायित्व भी आपका है, लाभ हानि का दायित्व भी आपका है। इस तरह के फर्म के रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके ही सारे डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होती है और आप अकेले इसके मालिक होते हैं और भी कोई व्यक्ति इसमें शामिल नहीं हो सकता है। भले ही वह आपके साथ काम करे लेकिन वह इसमें मालिक की हैसियत नहीं रख सकता है। इस तरह का फर्म रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको एक आधार कार्ड और पैन कार्ड की आवश्यकता है। और एक कानून है जिसे हम शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट कहते हैं, उसके अंतर्गत आपको इसका रजिस्ट्रेशन करना रहता है। हर राज्य में लेबर डिपार्टमेंट इसका करता धरता है। आपको सिर्फ इतना करना है कि लेबर ऑफिस में जाकर के एक फॉर्म भरना है। फॉर्म भरने के साथ अपने डॉक्यूमेंट लगाने हैं और निर्धारित फीस जमा करके पूरी फॉर्म ऑफिस में जमा कर देनी है। बहुत सारे जगह पर ऑनलाइन सुविधा दी गई है। आप ऑनलाइन भी आवेदन भर करके जरूरी डॉक्यूमेंट को अटैच करके रजिस्ट्रेशन प्राप्त कर सकते हैं। नॉर्मली हर राज्य में फीस अलग-अलग होती है। फीस की रकम निर्भर करती है कि आपके पास कितने लोग काम करेंगे, उसी के अनुसार आपकी फीस ली जाती है। यदि आपकी शुरुआत है तो आप एक आदमी से शुरू करें। इसमें खर्च एक हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास आएगा और आपको एक सर्टिफिकेट भी मिलेगा। इसमें आपका फॉर्म का रजिस्ट्रेशन होने का डिटेल होगा। फर्म का रजिस्ट्रेशन आप अपने नाम से भी कर सकते हैं या कोई और नाम रख लिया है तो उस नाम से कर सकते हैं।
और मालिक के रूप में आपका ही नाम दर्ज होगा। बड़ी सिंपल प्रक्रिया है और कोई झंझट नहीं है। काम बढ़ाने के लिए डॉक्यूमेंट आपको लेना ही होगा। आप एक साल के लिए कर सकते हैं या कई जगहों पर पाँच साल तक की सुविधा है, तो आपके ऊपर निर्भर है कि आप कितनी फीस दे सकते हैं। यदि आप एक साल की ही करते हैं तो इसका रिन्यूअल आपको हर साल करना पड़ेगा। अब आते हैं, आपको ये सर्टिफिकेट मिलने के बाद दो रबर स्टैंप बनवाना पड़ेगा, जिसमें एक आपकी कंपनी का नाम, एड्रेस और आपका कॉन्टैक्ट नंबर सब लिखा होगा। दूसरा केवल कंपनी का नाम और प्रोप्राइटर का नाम वाला, जिसका उपयोग चेक या डॉक्यूमेंट साइन करने में होगा। अब आपको किसी भी बैंक में एक करेंट अकाउंट खोलना होगा, जिसमें अपने बिजनेस का लेन देन करेंगे। इसके लिए आपको अपने नज़दीकी किसी बैंक से संपर्क करके वहां से फॉर्म ले लीजिए या आप ऑनलाइन भी फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें लगने वाले डॉक्यूमेंट है रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, आधार कार्ड और पैन कार्ड, और साथ में कुछ रकम भी जमा करनी पड़ेगी। किसी किसी बैंक में एक हज़ार रुपये है, किसी में ढाई हज़ार रुपये है, किसी में पाँच हज़ार रुपये है। इतनी रकम जमा करके आपको खाता खोलना होगा। खाता खोलने के बाद अब आप अपने बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन भारत में बिजनेस करने के लिए एक और सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, जिससे हम जीएसटी कहते हैं। यदि आपका टर्नओवर 20 लाख या 40 लाख से ऊपर है या उम्मीद है कि आने वाले समय में हो सकता है, तो बेहतर है आप पहले ही जीएसटी नंबर ले लें। या आपको लगता है कि अभी लेना जरूरी नहीं है, टर्नओवर नहीं हो सकता है, तो आप इसे बाद में भी कंसिडर कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं कि यदि आप हमारे मसाले का बिजनेस करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर बनते हैं, तो आपको एक एफएसएसए का लाइसेंस लेना पड़ेगा। 12 लाख रुपए तक की टर्नओवर के लिए रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और 12 लाख से ऊपर का टर्नओवर यदि आपको उम्मीद है तो आपको स्टेट लाइसेंस लेना पड़ेगा। इसके लिए आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट में आपकी वही आधार कार्ड, पैन कार्ड और एड्रेस प्रूफ लगेगा और रजिस्ट्रेशन अमाउंट या फीस आपको जमा करनी पड़ेगी। रजिस्ट्रेशन के लिए सौ रुपये और स्टेट लाइसेंस के लिए तीन हजार रुपये और टैक्स मिला करके जमा करना पड़ेगा। दोस्तों, मसाले का व्यवसाय करने के लिए आपके पास एक registration certificate, bank account, GST number और फूड का लाइसेंस है तो आप बेधड़क आप इस बिजनेस को कर सकते हैं। आगे की वीडियो में हम बात करेंगे पार्टनरशिप कैसे बनाई जाए या public limited, private limited company कैसे बनाई जा सकती है या वन पर्सन कंपनी कैसे बनाई जा सकती है, इसमें क्या खर्चा आएगा, क्योंकि यह वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों।